हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का homemade food by Rashmi channel में। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ masala kadhi और ये कितनी बढ़िया लग रही है देखिए हमारी कढ़ी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो एक बोल में मैंने यहाँ पे ले लिया है आधा कप बेसन, जिसको हम अच्छे अच्छे से छान लेंगे। और इसमें मैं मार्केट वाला आधा लीटर वाला पैकेट मट्ठे का यूज़ कर रही हूँ, जो लगभग दो ग्लास होता है। और दोनों ग्लास मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया है। एक अच्छा सा स्मूथ सा बैटर इसका तैयार कर लिया है, बेसन को घोल बना लिया है एक अच्छे से। और यहाँ पे ये मट्ठा मेरा खट्टा नहीं था, और अगर आपका खट्टा है तो आप कम भी डाल सकते हैं। तो दोनों ग्लास मैंने यहाँ पे डाल दिया है। यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने अच्छे से तेल को कर लिया है गरम, और इसमें डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच मेथी दाना। इसको अच्छे से चटकने के बाद मैं इसमें डालूँगी एक चुटकी हींग और आधा चम्मच जीरा। और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा है, सॉरी लो रखा है। और यहाँ पे मैंने डाला है अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, जो कि मैंने उसमें खलबत्ते में कूट लिया था। और अच्छे से फ्राई होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ करी पत्ते की कुछ पत्तियाँ और एक छोटे साइज़ का प्यार को प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया था, उसको भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अच्छे से ब्राउन होने तक हम इसको लो फ्लेम पे पका लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें हल्दी। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच हल्दी डाल रही हूँ, जिससे कि हमारी कढ़ी का कलर बढ़िया सा हो जाए। थोड़ी देर तक इसको फ्राई करने के बाद हमने जो बैटर बना के तैयार किया है बेसन और मट्ठे का, वो हम इसमें डाल देंगे और चम्मच से हिलाते रहेंगे। इस टाइम पे गैस को बिल्कुल स्लो रखेंगे, नहीं तो हमारी कढ़ी फट जाएगी। आप बंद भी कर सकते हैं गैस को इस टाइम पे। और जब ये अच्छे से मिक्स कर लें तो उस गैस को ऑन कर लें और लो फ्लेम पे ही इसको इस तरह से हिलाते हुए पका लें। तो यहाँ पे मैंने अभी डेढ़ गिलास पानी डाला है और अगर हमें गाढ़ी लगेगी कढ़ी अपनी तो हम अब इसमें पानी और डालेंगे। तो मुझे यहाँ पे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी तो मैंने इसमें एक गिलास पानी और डाला था। तो ये देखिए कढ़ी मुझे अभी गाढ़ी लग रही है तो मैं एक गिलास पानी इसमें और ऐड कर रही हूँ और ये अब बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसको हम जब तक ये उबाल नहीं आ जाता है तब तक हम इसको ऐसे ही चम्मच से हिलाते रहेंगे। तो कढ़ी में जब हमारे उबाल आ जाएगा तो हम इसको फ्लेम को एकदम लो पे रहने देंगे। और ये देखिए कढ़ी में हमारी उबाल आ गया है और अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है। जब तक हाफ कुक हो जाएगी तब हम इसके बाद इसमें नमक डालेंगे। तो मैं ढक के इसको इस तरह से हल्का सा खुला हुआ है और ढक के पकने देंगे। लो फ्लेम पे कढ़ी पक रही है तब तक हम अपने पकौड़ियों की तैयारी कर लेते। तो मैंने यहाँ पे आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा बेसन लिया है, क्योंकि पकौड़ियाँ तो ऐसे भी जब बेसन की पकौड़ियाँ बनती हैं, कढ़ी बनती है तो पकौड़ियाँ तो ऐसे ही ख़त्म हो जाती हैं। तो यहाँ पे मैं पकौड़ी थोड़ी सी ज़्यादा बनाऊँगी और इसमें मैंने बेसन और पानी को थोड़ा सा नमक और हींग डाल दी थी और पानी से इस तरह से बैटर तैयार कर लेंगे और अच्छे से हम इसको फेंट के बैटर इसका तैयार करेंगे। थोड़ी देर के लिए मैंने रख दिया था। अब इसमें डाल रही हूँ मैं प्याज और पकौड़ियाँ भी हमारी मसाले वाली बन रही हैं। जब कढ़ी मसाले वाली है तो पकौड़ियाँ भी मसाले वाली। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने हरी मिर्ची डाली है, धनिया डाली है और थोड़ा सा मैंने इसमें प्याज डाला है। तो कढ़ी देखिए हमारी पक रही है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो एक चम्मच मैंने यहाँ नमक डाला है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लीजिए। फिर हम इसको ढक के पकने देते हैं, तब तक हम अपनी यहाँ पे पकौड़ियाँ फ्राई कर लें। तेल को कर लिया था मैंने गरम और मैं चम्मच से ही ये पकौड़ियाँ डाल रही हूँ और अच्छे से बस हम इनको सारी पकौड़ियों को इसी तरह से हम फ्राई कर लिया है मैंने। और ये कढ़ी हमारी लगभग कुक हो चुकी है। तो अब इसमें हमने डाल दी है पकौड़ियाँ और बस थोड़ी देर तक हम इसको और पकौड़ियों के साथ पकाएंगे, जिससे पकौड़ियाँ हमारी बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए, कढ़ी उनके अंदर भर जाए अच्छे से। गैस को कर दिया है ऑफ और हम कढ़ी को अब निकाल लेते हैं। अब इसमें हम एक बढ़िया सा तड़का दे देंगे अभी। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये यहाँ पे हम एक तड़का लगा देते हैं इसमें जीरा और करी पत्ता।